नेपाल की टीम पहले से बहुत ज़्यादा बहतर परदर्शन कर रही है लेकिन बहतर से बहतरीन बनाने के लिए हमें रुकना नहीं बलकि और बड़े टारगेट लेने होंगे और इन टारगेटों को अच्यू भी करना होगा कुछ इसी ही अंदाज के अंदर नेपाल की टीम ने एक बहुत बड़ा फैंसला लिया है नमस्कार मैं पीम डियाने सिंग और आप देख रहे हैं कमाले आद इस वक्त हम उसी फैंसले का जिकर करने वाले हैं मैं आपको बता दूँ कि नेपाल की टीम अभी अभी यहां पे चाइना से अपने घर लोटी है जैसा कि हमें अवगत है कि नेपाल की टीम भारत से क्वार्टर फाइनल में एक कड़ी मसकत के बाद हार जरूर मिली लेकिन इंस्प्रेशन भी उससे भी बढ़कर मिला था और अब वो घर आकर घर नहीं बैठने वाले यह सबसे बड़ी बात है तो वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि नेक्स्ट स्टेप क्या रहा है नेपाल की टीम का और इसके साथ साथ इसे कितना ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है लेकिन बेनिफिट कहां मिलने वाला है यह भी एक बहुत बड़ा सवाल तो इन सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले है वीडियो गन तक बने रही है और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबा लिजिए ताकि आप उगल आपडेट भी सबसे पहले मिल चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों आपको याद होगा कि एसिया कप चलने वाला था उससे पहले यहाँ पे नेपाल की टीम ने दोरा किया था सिरलंका का और उसके बाद वो सिरलंका से घर नहीं आये थे उन्होंने 15 दिन का कैम्प रख दिया सिरलंका के अंदर ताकि वो कुछ सीख सकें और उस सीख का बदला हमें देखा कि जब यहाँ पे भारत की सामने मुकाबला था तो इतना बड़ा टारगेट बाकी कोई भी टीम भारत की सामने नहीं रख पाई लेकिन नेपाल ने 230 रनका टारगेट रखा था यानि कि हम जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं जितने ज़्यादा ज नेपाल की टीम चाहती है अब घर में ना रुका जाए जियां दोस्तों अब यहाँ पे भारत के अंदर टूर करने वाली है नेपाल की टीम आपको जानकर काफी ज़्यादा उत्सुकता भी है और इसके साथ साथ आपको हैरानी भी है कि नेपाल की टीम किसलिए यहाँ पे भारत का टूर करने वाली है मैं आपको बता दूँ कि नेपाल की टीम है वो राजस्तान रोयल अकैडमी के अंदर दस दिन यहाँ पे रहेगी और इस दस दिन के अंदर वो हाई प्रफोर्मेंस यहाँ पे परशिक्षन सीवर लगाएगी यानि कि जो राजस्तान रोयल्स हैं उनकी अकैडमी के अंदर वो उन चीजों को सीखने में अपनी ग्रोथ करेगी या फिर अपनी प्रैक्टिस को और जादा बढ़ाएगी जिससे कि वो आगे आने वाली हर एक सिचुएशन से भिड़ सकें लड़ सकें और स्किल इंप्रूमेंट कर सकें यह स्किल इंप्रूम के उनके सामने होंगे मौंटी दिसाई का ये फैंसला वास्त में बहुत बढ़िया माना जा रहा है मैं आपको बता दूँ कि आगे आने वाला जो अगामी टी ट्वंटी वर्ल्ड कप एसिया क्वालिफाइर है उसके लिए नेपाल के टीम ने अभी से त्यारी सुरू कर दी है जैसा कि हमें पता है कि हार के बाद यहां पे मौंटी दिसाई ने कहा था कि अब हम यहां नहीं रुकने वाले अब हम टी ट्वंटी वर्ल्ड कप की त्यारी करेंगे हम आपको उस वर्ल्ड कप के अंदर क्वालिफाई करके दिखाएंगे हम आपको दो हजार चोईस के अ बता ही बता है इसके साथ साथ उनके पास कई तरह के experience भी है experience की बात करूँ मैं तो यहाँ पे उनके पास भारत की साथ भिड़ने का तीन बार experience है एक बार A टीम से तो दो बार main टीम से यहाँ पे भिड़ी है जिसमेंचे एक वो टीम जो की हाल ही में यहाँ पे वर्ल्ड कप खेल रही है तो एक वो टीम जो की semi final जीत कर final में पहुंच चुकी है Asian Games के तो आप सोच सकते हैं कि नेपाल के टीम के पास कितना बड़ा experience लेवल है और इसी को यहाँ पे ओर जादा expose करने के लिए इसको extremely high करने के लिए इस potential को नेपाल की टीम पहुंच रही है राजस्तान के अंदर जो की भारत का एक state है और सबसे बड़ा state है मैं कहूं कि छेतरपल की दरश्टी से राजस्तान रोयल नाम से IPL के अंदर टीम भी आप सभी लोग जानते भी होंगे लेकिन जो भी हो हमें यहाँ पे अब जो एक qualify लेवल चल रहा है उससे पहले इतनी बड़ी practice की जरूरत भी है और इस जरूरत के लिए नेपाल की टीम पहुंच भी चुकी है दूस्तो निबाल की टीम की इस कदम के लिए आपकी क्या राय है अपने विशार कोमेट सेक्शन में जरूर लिखिए चलिए आज के लिए तनर रखता आगे को ने अपडेट मिलता है फिर आपकी सामने हाज रोग तो विडियो लाइक किजिए सेर किजिए और अगर आप चैनल पे नए हों चैनल को सबस्क्राइब करके बैल आइकन दबालेजिए तक आपको अपडेट भी सबसे पहले मिल सके